अगर आपके computer laptop में black skin with cursor वाली problem अगर आ रही कुछ इस तरीके से जैसे मेरे computer में अभी ये problem आ रही है यहाँ पे सिरी black skin so हो रही, cursor so हो रहा है, cursor मेरा move कर रहा है, बागी कोई option नहीं आ रहा है हो सकता है आपके PC laptop में जिसमें problem आ रही हो, वहाँ पे सिरी black skin so हो रही हो, cursor आपका दिख भी न रहा हो, cursor move भी न कर रहा हो और अगर इसके साथ आपने PC के keyboard या laptop को keyboard से control and read बटन तीनों एक साथ प्रेस करके देख लिया, उसके बावजुद भी आपके display पे कोई option नहीं so कर रह आपने इस problem को resolve कर पाएं और इस problem को resolve करने के बद अपना PC normal तरीके से use कर पाएं जैसे आप पहले यूज करते थे जैसे पहले आप काम करते थे तो बने रही हमाशार इस वीडियो में step by step आपको सारी जानकारी मिलने वाली है, तो please कहीं video skip मत कीजेगा तो video start करने से पहले यहाँ पे मैं आप सभी लोगों को बता दूँ कि black skin with cursor की दो वीडियो पहले बना चुका हूँ, उसमें से एक वीडियो में मैंने बताया है कि अगर black skin with cursor same problem आ रही है तो किस तरीके से tax manager open करने के बाद इस problem को resolve कर बाएं, और दूसरी वीडियो मैंने बत वाली problem तो resolve हो जाती है, लेकिं computer restart करने के बाद आपका computer फिर से black skin with cursor हो जाता है, तो उसकी भी वीडियो में बना चुका हूँ, दोनों वीडियो का जो है link आपको वीडियो के depression box में मिल जाएगा, और उपर i button पे भी click करके आप दोनों वीडियो देख सकते हैं, इस वीडिय आपका नहीं open हो रहा है, control alt delete button आपका नहीं काम कर रहा है, या control alt skip button भी आपका नहीं काम कर रहा है, जिससे जो मैंने पहली वीडियो में जो इस टप बताया था, वो इस टप आप नहीं follow कर पा रहे हैं, तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आपका tax manager नहीं open हो तो आप कौन सा इस्टा follow करें, जिससे आपका computer on होने लगें, यहाँ पर सबसे पहले आप अपने PC को main power button से set down कर दीजेगा, अगर laptop है तो laptop का power button से set down कर दीजेगा, अगर PC है तो PC के power button set down कर दीजेगा, power button को आप 5 second तक प्रेस रखेंगे तो इस तरीके से आपका PC set down हो आपको जो है F4 या F8 button से आपको जो है safe mode window repair का option खोलना है, वो कैसे आपको खोलना हो मैं बता देता हूं यहाँ पे, तो आप यसे keyboard में देखेंगे तो यहाँ पे F4 button आपको मिल जाएगा, F8 button आपको मिल जाएगा, यह अलग-अलग PC में अलग-अलग तरीके से काम करता है, जैसे मैं यहाँ पे आपको अपना PC on करके दिखा देता हूं, जैसे कि मैंने अपना PC यहाँ पे on किया, और F4 button continue मैं प्रस कर रहा हूं, अगर मेरा safe mode का option खोल जाएगा, तो यहाँ पे ठीक है नहीं, तो otherwise मैं फिर से set down करके F8 button को continue प्रस करूंगा, तो यहाँ पे हमारा option न दोबारा से on कर दिया, और F8 button को continue हमने प्रस किया, अपने keyboard से, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, डिस्पले में repair your computer का option आ चुका है हमारा, तो यह option हमारा F8 button से खुल गया है, तो आप इसी तरीके से आप जो है अपने computer laptop में try कर लीजेगा, या फिर अगर इन दोनों बट sit down कर देना main power button से, ऐसे आपको 3-4 बार आपको करना है, फिर उसके बाद automatic ही आपका repair your computer का option आ जाएगा, अगर आपका F4 ए F8 button नहीं काम करता या उससे नहीं open होता यह option तो आप जो है diet PC को on करने के बाद, जैसे on होगा वैसे off कर दीजेगा, ऐसे 3-4 बार करिएगा, यह option आ जाएगा, उसके बाद यह option आने के बाद, जो आगे step में बताने वाला हो, वो step आप follow करिए, अब यहाँ पे आपको repair your computer पे आपको enter कर देना है, जैसे enter करेंगे कुछ इस type का आपका loading लेगा, loading लेने के बाद आगे का जो step में बताने जा रहा हो, वो step आपको follow करना है, again कु Twitter में कोई password पढ़ा होगा, तो यहाँ पे आपको password डाल के logging कर लेना है, यहाँ पे हम next कर लेते हैं, क्योंकि हमारे PC में यहाँ पे कोई password नहीं पढ़ा है, तो यहाँ पे हम next कर लिए, जैसे आप user account चूज करने के बाद, इस option पे आएंगे, choose your recovery tools पे, यहाँ पर सबसे पहले अब को startup repair पे क्लिक करना है, जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे searching for problem यहाँ पे detect कर रहा है, और यहाँ पे searching complete होने के बद, अगर इस type का आपके सामने option आता है, startup repair call not detected a problem, यहाँ पे आपको view advance पे click कर देना है, यहाँ पे, इस पे click करने की बाद, आपको दूसरे option पे क्लिक करना system restore आपको करना है system restore पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा यहाँ भी time लेने के बाद आपका कुछ type का option आ जाएगा next कर दीजेगा next करने के बाद यहाँ पे so more restore point पे आप टिक कर दीजेगा या window update करने से problem हो जाती है तो उसको अगर हम back date में restore कर देते हैं तो problem high resolve हो जाती है जैसे कि यहाँ पे date and timing दिखा रहा यहाँ पे मैंने सबसे last date जो दिखा रहा वो मैंने choose कर लिया उसके बाद इसको next कर देते हैं आप अपने ही साबसे यहाँ पे date choose कर लीजेगा जिस date में अगर माल लीजे आप सबसे उपर की date select करते हैं अगर उस date में करने के बाद अगर कोई भी data delete नहीं होता है system restore का मतलब सिर्फ इतना होता है कि आपके जो है computer में कोई application जो install हुए होंगे इस date के बाद ठीके वो application ही सिर्फ restore होगा बाकी और data आपका कुछ भी नहीं जाएगा यूँकि जब हम कभी कभी कोई application जो है download करके install करते हैं तो वो application हमारी कुछ window की file को कर दीजेगा next पर click again आप यहां finish कर दीजेगा यहां पर आपको कर देना yes पर click फिर यहां पर आपका system repair को इस type का चलने लगेगा तो यहां पर थोड़ा सा wait कर लीजेगा यहां पर अलग-अलग system में अलग-अलग timing ले सकता है यहां पर मतलब आपके एक minute के अंदर भी restore हो सक किसी किसी सिस्टम में दो तीन चार पांच मिनट आपका लगा है तब तक आप वेट कर लीजेगा जब तक next option आप नहीं आता है आपका यहां पर वीडियो कम थोड़ा सा fast forward कर देते हैं जब तक हमारा next option ना आ जाए जिससे आपको ज़्यादा wait ना करना पड़े तो यहां पर देख लिजे हमारा option आ चुका system restore complete successfully तो यहां पर हमें restart करना है तो यहां पर हमारा system restore completely हो चुका है तो आपका भी कुछ इसी टाइप का अगर message आता system restart करने के बाद आप जो है अपना computer दुबारा on करके चेक कर लीजेगा restart पर क्लिक करके जैसे कि मेरा computer restart हो गया है तो यहां पर हमने अपना computer restore किया उसके बाद successfully हमारा computer जो on हो चुका है सेम उसी तरीके से जैसे कि मेरा computer पहले on हो रहा था इस problem की आने के पहले और यहां पर मेरा कोई भी data एक भी data delete नहीं हुआ मेरे computer से जो कि मैंने पहले आपको बता दिया था और यहां पर message भी आ चु पूली तो यहां से हमें close कर देना है तो हमारी इस computer में black skin with cursor की problem थी और control or delete button भी नहीं काम कर रहा था जिससे हमारा tax manager open नहीं हो रहा था और उसके बावजूद भी हमने black skin with cursor की problem को solve किया कैसे solve किया यह आपने इस video में देख लिया होगा तो आई होप आपने भी इस video को देख करें इस channel के माद्यम से और आप घर बैटे बहुत से आसानी से इस video को enjoy कर पाएं और अपनी problem को resolve कर पाएं और इसके साथ अगर यह video आपको पसंद आई तो please like करें comment करें और लोगों तक इस video को share करें जिससे और सभी लोगों को इस video के माद्यम से जानकारी प्राप्त हो पा दिसस्ट नहीं हा नहीं हा तो